Welcome to Kisan machine. स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल Kisan Machine में। दोस्तों यह ब्लू फॉरेस्टर चैनसो मशीन का स्पॉकेट भी डैमेज हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, यह है स्पॉकेट। ये जब चैन स्पॉकेट डैमेज हो जाता है और आप स्टार्ट करके मशीन लकड़ी काटते हैं तो लकड़ी काटते समय आपका मशीन का जो चैन है वो रुक जाता है। ये देखिए, चैन स्पॉकेट जो है इस मशीन का पूरी तरह से डैमेज हो गया है। तो यहाँ पर मैं स्पॉकेट को खोलकर बाहर निकालूंगा और एक नया स्पॉकेट लगाऊंगा। क्लच ड्रम और क्लच ये दोनों को भी मैं चेक करूंगा। देखिए दोस्तों, क्लच खोलना बहुत ही आसान है। इस तरह का आप एक रड ले लीजिए और हथौड़े, एक छोटा सा हैमर और रड लेकर बहुत ही आसानी से क्लच को खोल सकते हैं। देखिए मैं किस तरह से खोल रहा हूं, इसी तरह से आपको भी खोलना है। क्लच, क्लच ड्रम और चैन स्पॉकेट ये सभी को हम अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। इनमें से जो भी डैमेज होगा हम उसे चेंज करेंगे। क्लच, क्लच ड्रम और चैन स्पॉकेट ये तीनों में से कोई भी डैमेज रहेगा तो आप जब मशीन को स्टार्ट करके चलाएंगे तो आपके मशीन का जो चैन है वो रफ्तार में नहीं घूमेगा और लकड़ी नहीं काटेगा। इसलिए जो भी डैमेज है आप उसे चेंज कीजिए। क्या आपने Kisan Machine चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किया है? Kisan Machine चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर ले ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। क्लच हमने खोल दिया है और यहाँ पर एक आपको वॉशर मिलेगा, इस वॉशर को आप निकाल दीजिए बाहर। ये देखिए, चलिए अब मैं निकालने वाला हूँ क्लच ड्रम। तो ये है क्लच ड्रम। क्लच ड्रम को हम निकाल देते हैं, स्पॉकेट को भी बाहर कर देते हैं। क्लच, क्लच ड्रम और स्पॉकेट ये सभी को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। चलिए मैं आपको स्पॉकेट दिखाता हूँ। ये देखिए, ये है स्पॉकेट। ये देखिए पूरी तरह से डैमेज हो गया है तो हम इसे चेंज करेंगे, एक नया स्पॉकेट लगाएंगे। ये चैन स्पॉकेट है, चैन इसी में लगकर रनिंग करता है। चलिए नया वाला मैं आपको स्पॉकेट दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये है न्यू स्पॉकेट, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए, ये है नया वाला स्पॉकेट, बिल्कुल क्लियर दिख रहा है आपको। तो ये वाला स्पॉकेट मैं फिट करने वाला हूँ मशीन में। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ किस तरह से फिट करना है। स्पॉकेट को फिट करने से पहले क्लच ड्रम को चेक करना बहुत ही ज़रूरी है। तो पहले हम क्लच ड्रम को चेक करेंगे। तो ये देखिए, ये है क्लच ड्रम। क्लच ड्रम को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। ये जो आप क्लच ड्रम देख रहे हैं ये बिल्कुल सही है। आपके मशीन का क्लच ड्रम अगर डैमेज है तो आप इसे चेंज कीजिए। ये देखिए, स्पॉकेट को इस तरह से लगाना है क्लच ड्रम में। बैरिंग लगा हुआ है तो चलिए स्पॉकेट को और क्लच ड्रम को अच्छे से हम फिट करते हैं। चैन स्पॉकेट, क्लच ड्रम और क्लच बहुत ही आसान है दोस्तों फिट करना। स्पॉकेट और क्लच ड्रम लगाने के बाद आपको वॉशर को इस तरह से लगा देना है। अब देखिए, ये है क्लच। क्लच को मैं टाइट कर रहा हूँ। क्लच देखिए दोस्तों उल्टा टाइट होता है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। क्लच हमें उल्टा गुना टाइट करना पड़ता है। जिधर आप खोलना चाहिएगा उधर ये टाइट होगा और जिधर टाइट करना चाहिएगा उधर खुलेगा।
आप देख पा रहे हैं मैं किस तरह से टाइट कर रहा हूं, इसी तरह से आपको भी टाइट करना है। क्लच को आप अच्छी तरह से टाइट कर दीजिए। अगर टाइट सही से नहीं कीजिएगा तो ये खुल जाएगा, इसलिए आप इसे अच्छे से टाइट कर दीजिए। और टाइट करने के बाद दोस्तों फेविक्विक डालना बहुत ही ज़रूरी है। क्लच को टाइट करने के बाद अगर आप फेविक्विक नहीं डालते हैं तो क्लच आपका खुल सकता है, इसलिए आप क्लच में फेविक्विक ज़रूर डालें। कई बार दोस्तों हमारे साथ ऐसा हो चुका है, क्लच को हमने फुल टाइट कर दिया और जब मशीन को स्टार्ट करके चलाता हूँ तो क्लच बाहर निकल जाता है। बहुत लोगों ने मुझे कमेंट भी किया कि मैं क्लच को खोलकर जब टाइट करता हूं और मशीन चलाता हूं तो क्लच खुलकर बाहर निकल जाता है। तो अब बाहर नहीं निकलेगा। क्लच को टाइट करने के बाद आपको इस तरह से फेविक्विक डाल देना है। दोस्तों अब मैं पेट्रोल डालूंगा मशीन में और मशीन को स्टार्ट करूंगा। तो ये देखिए, पेट्रोल के साथ में टूटी ऑयल डालना बहुत ही ज़रूरी है। टूटी ऑयल हमने मिक्स कर दिया है। हाफ लीटर पेट्रोल में बीस एम एल टूटी ऑयल डालना है और अगर आप एक लीटर पेट्रोल डाल रहे हैं तो चालीस एम एल टूटी ऑयल डालना है। टूटी ऑयल मिक्स करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप टूटी ऑयल मिक्स नहीं करेंगे तो आपके मशीन का रिंग पिस्टन सभी डैमेज हो जाएगा, इसलिए आप जब भी पेट्रोल डालें टूटी ऑयल मिक्स करना ना भूलें। फ्यूल टैंक में हमने फ्यूल डाल दिया है। फ्यूल टैंक का जो कैप है इसे आप अच्छी तरह से टाइट कर दें। फ्यूल टैंक कैप टाइट होना चाहिए, नहीं तो पेट्रोल लीकेज करेगा। फ्यूल टैंक का कैप को फुल टाइट कर दीजिए। चलिए अब हम स्विच को ऑन करेंगे और मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। तो स्विच नीचे की तरफ ऑफ हो जाता है, ऊपर की तरफ ऑन हो जाएगा। स्विच ऑन हो गया है। चलिए अब हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। प्लग कैप टाइट होना चाहिए, आप एक बार अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। चैन सो मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो चलिए हम चौक में मशीन को स्टार्ट करेंगे। अब हमारा मशीन चौक में है तो चौक में मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। जैसा कि आपने देखा दोस्तों, चैन सो मशीन हमारा चौक में भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो चलिए हम चौक से मशीन को हटा देते हैं। चौक में मशीन अभी नहीं है। एक्सेलेटर ट्रिगर को चार से पाँच बार हम प्रेस करेंगे। फिर से हम मशीन को स्टार्ट करके देखेंगे। स्विच ऑन है, जैसा कि आप देख सकते हैं। जैसा कि आपने देखा चैन सो मशीन बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो एल स्क्रू को हम दो बार टाइट करेंगे। एल स्क्रू को हमने दो राउंड टाइट कर दिया है।
अभी भी हमारा मशीन बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो हम एच स्क्रू को टाइट करेंगे। ये मैं एच स्क्रू को टाइट कर रहा हूँ। ये देखिए एच स्क्रू को मैं टाइट कर रहा हूँ। एक राउंड हमने एच स्क्रू को टाइट कर दिया है, अब ये टाइट नहीं हो रहा है। एच स्क्रू फुल टाइट हो गया है। कार्बोरेटर में जो एच स्क्रू आपको दिख रहा है ये फुल टाइट हो गया है। एच स्क्रू को फुल टाइट करने के बाद एक राउंड एच स्क्रू को हमने ढीला कर दिया है। एच स्क्रू को फुल टाइट करने के बाद एक राउंड हमने ढीला कर दिया है एच स्क्रू को। चैनसो मशीन स्टार्टिंग का मोमेंट बिल्कुल भी नहीं बना रहा है, स्टार्ट नहीं हो रहा है, तो ऐसे में हम फ्यूल पाइप को निकालकर चेक करेंगे। दोस्तों कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप फ्यूल पाइप निकाल के देखते हैं तो फ्यूल नहीं आता है, और कई बार ऐसा भी होता है कि जब आप फ्यूल पाइप निकालेंगे तो पेट्रोल जो है वो प्रेशर में फेंकने लगेगा, फ्यूल प्रेशर में आने लगेगा। अभी आप जैसा कि देख पा रहे हैं फ्यूल पाइप में फ्यूल नहीं आ रहा है, तो मैं यहाँ पर फ्यूल फिल्टर को चेक करने वाला हूँ। चलिए फ्यूल टैंक का जो कैप है इसे हम खोल देते हैं प्लास लेकर। फ्यूल टैंक के अंदर एक फ्यूल फिल्टर है जो कि पाइप में कनेक्ट रहता है, फ्यूल पाइप में कनेक्ट रहता है फ्यूल फिल्टर। तो पाइप को हम इस तरह से बाहर खींचेंगे और फ्यूल फिल्टर को निकालेंगे। पाइप में फ्यूल फिल्टर कनेक्ट रहता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ये देखिए ये है फ्यूल फिल्टर। चलिए इस मशीन में मैं न्यू फ्यूल फिल्टर लगाने वाला हूं, तो आपको मैं दिखाता हूं न्यू फ्यूल फिल्टर। ये देखिए दोस्तों, ये है नया वाला फ्यूल फिल्टर। तो इस फ्यूल फिल्टर को हम पाइप में फिट करेंगे। तो इस तरह से आप लगा दीजिए फ्यूल फिल्टर को पाइप में। फ्यूल टैंक का जो कैप है इसे हम फुल टाइट कर देंगे। फ्यूल पाइप में जो हमने एलेंकी लगाया है इस एलेंकी को हम बाहर निकालेंगे। एलेंकी को बाहर निकालकर हम चेक कर लेंगे फ्यूल पाइप में फ्यूल आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो फ्यूल पाइप को हम एक बार अच्छी तरह से चेक कर लेंगे। ये देखिए फ्यूल हल्का हल्का आ रहा है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं पाइप में फ्यूल आ रहा है। पेट्रोल पाइप में पेट्रोल आ रहा है, तो हम कार्बोरेटर का जो नोजल है इसमें कनेक्ट कर देंगे। फ्यूल फिल्टर और स्पार्क प्लग ये दोनों अगर आपके मशीन का डैमेज रहेगा या इनमें से कोई भी डैमेज रहेगा तो आपके मशीन में स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं चैनसो मशीन बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं हो रहा है। चलिए एल स्क्रू को हम फिर से टाइट करके देखते हैं। तो एल स्क्रू को एक बार टाइट करने से ये फुल टाइट हो गया है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं एल स्क्रू फुल टाइट हो गया है। तो इसे हम दो राउंड ढीला करेंगे। एल स्क्रू को फुल टाइट करके दो बार ढीला कर दिया है। दोस्तों जैसा कि अभी आपने देखा एल और एच स्क्रू दोनों को मैंने सेट किया, अब भी मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। तो ऐसे में दोस्तों हम कार्बोरेटर को चेंज करेंगे, एक नया कार्बोरेटर इस मशीन में हम लगाएंगे।
कार्बोरेटर में दो एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। इस एलेंकी बोल्ट को हम फोर एम एम का एलेंकी लेकर खोलेंगे। एक एलेंकी बोल्ट को हमने खोल दिया है, एक और एलेंकी बोल्ट यहाँ पर लगा हुआ है। एक और एलेंकी बोल्ट को आप खोलकर बाहर निकाल दीजिए। दोस्तों अगर आपने पार्ट वन, पार्ट टू और Part 3 Video यह नहीं देखा है तो आप देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक डाल दिया है। ये वीडियो का चार पार्ट आपको मिलेगा, तीन पार्ट जो है वो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। लिंक पे क्लिक करके आप part one, part two, part three यह तीनों वीडियो को आप देख सकते हैं। अभी भी आप जैसा कि देख पा रहे हैं प्रेशर में पेट्रोल नहीं आ रहा है, बट मैं जब नया कार्बोरेटर लगाऊंगा तो ये मशीन स्टार्ट हो जाएगा और बिल्कुल सही चलेगा। चलिए अब मैं आपको दिखा देता हूँ न्यू कार्बोरेटर। तो ये देखिए हमारे पास है एक न्यू ब्रांड कार्बोरेटर। आपके मशीन का कोई भी स्पेयर पार्ट्स डैमेज है, जैसे कि सिलेंडर असेंबली या carburetor, fuel filter, spark plug, recoil starter, chain sprocket, clutch, clutch drum, कोई भी स्पेयर पार्ट्स आपके मशीन का डैमेज है और आप खरीदना चाहते हैं, मैं आपके पास कुरियर से भेज सकता हूं। आप मुझे अभी ऑर्डर कीजिए। डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। सारा स्पेयर पार्ट्स हमारे पास अवेलेबल रहता है। आपको चैनसो मशीन का जो भी चाहिए वो सब मिलेगा। Two stroke brush cutter, four stroke brush cutter, fogger machine, power tiller, power weeder, sixty three CC का पावर वीडर या 68 सीसी का इंटर कल्टीवेटर, सभी का स्पेयर पार्ट्स हमारे पास आपको अवेलेबल मिलेगा, तो आप अभी ऑर्डर कीजिए। देखिए दोस्तों, ये पार्ट वन वीडियो का थंबनेल है और ये पार्ट टू वीडियो का। तो पार्ट वन और पार्ट टू यह दोनों वीडियो देखना आपको बहुत ही ज़रूरी है। Part one, part two, part three यह तीनों वीडियो को आप देखिएगा तो आपको बहुत सारा नॉलेज मिलेगा। आप बहुत कुछ इस वीडियो को देखकर सीखिएगा, इसलिए आप part one, part two, part three यह तीनों वीडियो को ज़रूर देखिए। दोस्तों हमारे YouTube channel best Kisan machine में से एक है। कभी-कभी हमारी वीडियो थोड़ी लंबी हो सकती है, क्योंकि मैं मशीन और वीडियो के कंटेंट पे कभी भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, इसलिए वीडियो को एंड तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। कार्बोरेटर का बोल्ट आप जब भी टाइट करें, एक टाइट नहीं करना है, एक को फुल टाइट नहीं करना है, आपको दोनों को बराबर बराबर टाइट करना है। अगर आप एक को फुल टाइट करेंगे तो टाइट नहीं होगा। एलेंकी बोल्ट को टाइट करते वक्त आप ध्यान दें, फ्यूल पाइप फटना नहीं चाहिए। ये रबर गार्ड को आप अच्छी तरह से सेट कर लीजिए। इसके बाद आपको फुल टाइट करना है कार्बोरेटर का दोनों बोल्ट। क्या आपने किसान मशीन चैनल पर पहली बार विजिट किया है? आप अपने चैनल किसान मशीन पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिए और आपका कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा।
जैसा कि देखा दोस्तों आपने, कार्बोरेटर को हमने फिट किया और मशीन एक किक में स्टार्ट हो रहा है, बिल्कुल सही चल रहा है। चलिए एक बार हम फिर से स्टार्ट करते हैं। स्विच ऑन हो गया है। मशीन स्टार्ट करके हमने फुल पिकअप में चलाया, बिल्कुल सही चल रहा है। प्लग से प्लग कैप को हमने निकाल दिया है। अब मैं यहाँ पर प्लग रेंच लेकर प्लग खोल रहा हूँ। ये देखिए प्लग खुल चुका है। यहाँ पर एक छोटा सा रबड़ मिलेगा। ये देखिए इस रबड़ को यहाँ पर इस तरह से लगाना है। ध्यान से देखिए मैं किस तरह से लगा रहा हूँ। आप इसे चौक लीवर गार्ड भी बोल सकते हैं। ये देखिए इस रबड़ को यहाँ पर आपको लगाना है। ये रबर क्या होता है दोस्तों, बाहर निकल जाता है, इसलिए मैं इसमें फेविक्विक लगा रहा हूँ। ये देखिए फेविक्विक लगाकर मैं इस तरह से रबर को सेट कर दिया हूँ। अब मैं चौक लीवर को लगाने जा रहा हूँ। ये देखिए ये है चौक लीवर। चौक लीवर को आप इस तरह से आराम से लगा दीजिए। ये देखिए चौक लीवर आपको यहाँ पर लगाना है। चौक लीवर में एक रबड़ कैप है, इस कैप को आप अच्छी तरह से बैठा दीजिए। ये देखिए इस तरह से बैठा दीजिए कैप को। स्विच में भी एक कैप आपको देखने को मिलेगा। ऑन ऑफ स्विच में एक कैप है, रबड़ कैप, इसे आप इस तरह से लगा दीजिए ऑन ऑफ स्विच में। ये देखिए यहाँ पर आपको एक कट सेप दिख रहा है। ये देखिए ध्यान से देखिए, कट सेप यहाँ पर दिख रहा है ना। ये देखिए ये जो इग्निशन कॉइल है इसका जो वायर है ये यहाँ से कट होकर बाहर निकलता है। तो ये देखिए इस तरह से आपको लगाना है टॉप कवर, जिस तरह से मैं लगा रहा हूँ। ध्यान से देखिए दोस्तों। जैसा कि आप जानते हैं टॉप कवर को टाइट करने के लिए पाँच एलेंकी बोल्ट लगता है। ये पांचों बोल्ट फोर एम एम का है दोस्तों। फोर एम एम का एलेंकी लेकर आप पहले पांचों बोल्ट को फंसा लीजिए। जब ये बोल्ट फंस जाए इसके बाद आपको फुल टाइट करना है।
किसी एक बोल्ट को आप फुल टाइट ना करें पहले, नहीं तो आपका जो सारा बोल्ट है वो लगेगा नहीं, इसलिए पहले आप सभी बोल्ट को फंसा लीजिए, इसके बाद इसे फुल टाइट कीजिए, टाइट हो जाएगा। आप किस शहर से हमारा वीडियो देख रहे हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए। अगला वीडियो मैं किस मशीन पे बनाऊं, जिस वीडियो पे ज़्यादा लाइक और कमेंट करेंगे उसी मशीन का मैं रिपेयरिंग वीडियो बनाऊंगा। और क्या मैं आपसे थोड़ा पार्टनरशिप कर सकता हूँ? हर बार आपको रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को लाइक जरूर किया कीजिए, क्योंकि वीडियो बनाने में बड़ा समय लगता है आपके लिए। शेयर कीजिए यह वीडियो उन सभी लोगों को जिनके पास ये मशीन है, जिनके आस पास टेक्नीशियन नहीं है। देखिए जरा आसपास ना। Kisan machine YouTube channel subscribe करवाइए उन सभी से जिनको इस वीडियो से फायदा हो सकता है। स्पार्क प्लग को आप जब भी लगाइए दोस्तों, पहले हाथों से इसे फुल गुना चढ़ा लीजिए, इसके बाद आपको प्लग रेंच से फुल टाइट करना है। जब स्पार्क प्लग फुल टाइट हो जाए तो प्लग का जो कैप है उसे आप अच्छी तरह से लगा दीजिए। प्लग कैप ढीला नहीं होना चाहिए, अगर ढीला रहेगा तो स्टार्टिंग प्रॉब्लम आएगा। जैसा कि आपने देखा एयर फिल्टर को हमने क्लीन कर दिया है। एयर फिल्टर क्लीन होना चाहिए, एयर फिल्टर क्लीन करके लगाइए। एयर फिल्टर कवर हमने लगा दिया है। एयर फिल्टर कवर लगाने के बाद इस बोल्ट को फुल टाइट कर दीजिए। ये जो बोल्ट आप देख रहे हैं मैं टाइट कर रहा हूँ, इसे आप फुल टाइट कर दीजिए। देखिए अब मैं लगाने वाला हूँ ब्रेक when. Brake when में रबड़ इस तरह से लगा हुआ रहता है, रबड़ को इस तरह से लगा दीजिए। ये है ब्रेक when दोस्तों, मैं ब्रेक when को लगाने जा रहा हूँ। ये देखिए, ये है ब्रेक when. Brake when लगाते वक्त आप चेक कर लीजिए, ब्रेक when का जो लॉक है वो ओपन होना चाहिए, वो खुला रहेगा तभी लगेगा। अगर आप लॉक में ही लगाइएगा तो लॉक में नहीं लगेगा ब्रेक when. Close में ब्रेक when को लगाने का कोशिश ना करें, क्लोज में नहीं लगेगा ब्रेक when. Open करके लगाइए, ओपन होना चाहिए ब्रेक when. Brake when को टाइट करने के लिए हमें दो नट को टाइट करना पड़ता है। ये बारह नंबर का नट है। प्लग का जो रेंज है आप इससे टाइट कर सकते हैं, गोटी से भी टाइट कर सकते हैं, रिंग रेंच, डाल रेंच, ये सभी से आप टाइट कर सकते हैं। चलिए मशीन को एक बार स्टार्ट करके फिर से चेक करते हैं।